नमस्कार, मैं हूं साहेब अली और आप देख रहे हैं LiveCities dot in. Madhepura सांसद पप्पू यादव ने एक बार फिर से राजद सुप्रीमो और उनके परिवार को टारगेट किया है। पप्पू यादव ने तेज प्रताप यादव और तेजस्वी यादव को लेकर के बड़ा हमला बोला है। आपको बता दें कि पप्पू यादव फिलहाल अपनी नारी बचाओ पदयात्रा पर हैं। मुजफ्फरपुर के बाद आज वैशाली में उन्होंने लालू परिवार को टारगेट किया है। दरअसल लालू परिवार पर पप्पू यादव ने वैशाली में हमला बोला है। वैशाली में उन्होंने तेजस्वी यादव का कोई राजनीतिक ज़मीन नहीं है ऐसा कहा। इसके साथ ही साथ उन्होंने कहा कि वो अनुकंपा पर जी रहे हैं। पप्पू यादव ने तेजस्वी यादव पर और भी गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने जुबानी प्रहार करते हुए कहा कि 10 सितंबर को भारत बंद के दौरान जन अधिकार पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा पटना में हंगामा किए जाने को लेकर तेजस्वी यादव ने पप्पू और उनकी पार्टी पर कथित टिप्पणी की थी, जिसको लेकर राजनीतिक गलियारों में बयानबाजी का दौर चल रहा है। इससे पहले पप्पू यादव ने मुजफ्फरपुर में तेजस्वी यादव समेत लालू परिवार पर निशाना साधा था और लालू के बेटों को बिगड़े औलाद कह के बताया था। तो जाहिर है पप्पू यादव बिहार में महिला सुरक्षा को लेकर के नारी पदयात्रा पर निकले हुए हैं। नारी बचाओ पदयात्रा में वो लोगों से मिल रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं। इसके साथ ही साथ लोगों को इस सरकार में, मतलब कि सीएम नीतीश कुमार की सरकार में हो रहे महिलाओं पर अत्याचार के बारे में बता रहे हैं। इस दौरान सिर्फ नीतीश कुमार पर ही नहीं बल्कि विपक्ष यानी लालू परिवार पर भी वो काफ़ी हमलावर हैं। तो Live Cities के साथ जुड़े रहिए आप। कल पटना में पप्पू यादव अपनी नारी बचाओ यात्रा का समापन कर रहे हैं। क्या कुछ होगा, कैसी महासभा होगी, किस तरह से लोगों तक अपने मैसेज को पहुंचाएंगे, Live Cities आपको सबसे पहले देगा। इसके साथ ही साथ आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से सबसे पहले Live Cities अपडेट रख रहा है। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए, उसको लोगों तक पहुंचाइए, जितना हो सके उतना शेयर करिए और हमारे Facebook पेज को भी ज़रूर लाइक करें।